हेलो फ्रेंड्स, हमारे पिछले एपिसोड में हमने बात की थी कि fibroids आखिर क्यों बन जाते हैं, क्या कारण है उनके बनने का और उनके क्या लक्षण हो सकते हैं। अब यदि आपको लग रहा है कि आपको इस तरीके के कोई लक्षण है जिससे कि फाइब्रॉइड होने की संभावना आपको पता चलती है, तो आखिर आप ऐसी कौन सी जांचें करवाएंगे जिससे आपको पता चलेगा कि आपको फाइब्रॉइड है या नहीं है। तो मैं dr. sushila saini आज आपको यही बताने जा रही हूँ कि फाइब्रॉइड के लिए हमें कौन-कौन से इन्वेस्टिगेशंस करवाने चाहिए। जो सबसे पहली जांच और सबसे इंपॉर्टेंट जांच है जिससे कि ये कंफर्म होगा कि आपको फाइब्रॉइड है या नहीं है, वो है सोनोग्राफी। सोनोग्राफी बहुत ही हैंडी, हैंडी इन्वेस्टिगेशन है, यानी हर gynecologist के पास ये अवेलेबल होती है, इजीली करी जाती है, पेनफुल नहीं होती है, पेट के ऊपर से की जाती है या बच्चेदानी के रास्ते से की जाती है। यदि आपकी गांठ छोटी है और बहुत ही ऊपर से फील नहीं हो रही है पेट के ऊपर से, तो जनरली हम लोग ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी प्रेफर करते हैं। ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी आराम से हो जाती है, उसमें किसी प्रकार का दर्द नहीं होता है, लेकिन हो सकता है ये किसी किसी को अनकंफर्टेबल फील हो, लेकिन हमें डॉक्टर के साथ कॉपरेट करना चाहिए और ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी की अनुमति दे देनी चाहिए जिससे कि आपका डायग्नोसिस बिल्कुल प्रॉपर हो सके, क्योंकि ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी में पेट का फैट बीच में नहीं आता है, जिससे डायग्नोसिस अच्छा होता है और सटीक होता है। फाइब्रॉइड की प्रॉपर लोकेशन, नंबर और साइज अच्छे से पता चल पाता है। तो जब भी सोनोग्राफी होगी तो आपको बता दिया जाएगा कि आपके कितने फाइब्रॉइड हैं, कहाँ पर हैं और क्या लोकेशन है। ये सारी चीज़ें सोनोग्राफी से आराम से पता चल जाती है। लेकिन यदि फाइब्रॉइड का साइज़ काफ़ी बड़ा है और पेट के ऊपर से ही पता चल रहा है, यानी कि चार पाँच महीने के बच्चे जितना साइज़ बड़ा है, तो फिर जनरली उसमें पेट के ऊपर से की जाने वाली सोनोग्राफी की जाती है, यानी कि पर एब्डोमेन सोनोग्राफी की जाती है, जिससे कि फाइब्रॉइड के साइज़ के बारे में पता लगाया जा सके। अब यदि फाइब्रॉइड का साइज़ काफ़ी ज़्यादा बड़ा है और सोनोग्राफी में प्रॉपर पता नहीं चल रहा है तो सीटी स्कैन या एमआरआई भी एडवाइस किया जाता है। जनरली एमआरआई प्रीफर किया जाता है और एमआरआई कराने से हमें पूरे पेट की प्रॉपर जांच हो जाती है, कितना बड़ा फाइब्रॉइड है, कहाँ तक फैला है, उसका आंतों से कोई कनेक्शन तो नहीं है या कहीं और से तो उसका ओरिजिन नहीं है, ये सारी चीज़ें अच्छे से पता चल जाती है। और कितने फाइब्रॉइड बच्चेदानी के अंदर हैं वो भी दिख जाएंगे और उनकी पोजीशन और लोकेशन भी अच्छे से पता चल जाएगी, जिससे कि डॉक्टर को ऑपरेशन प्लान करने में सहायता होती है। क्योंकि यदि हमें बच्चेदानी बचाने वाला ऑपरेशन करना है, यानी केवल मायोमेक्टमी करनी है, केवल गांठ निकालने का ऑपरेशन करना है, तो हमें प्रॉपरली ये पता होना चाहिए कि गांठ कहाँ पर है, कितनी है, किस लोकेशन पर है, तो हमें किस हिसाब से ऑपरेशन का चीरा प्लान करें। क्योंकि जब दूरबीन वाला ऑपरेशन करते हैं तो ऊपर तो पेट के ऊपर तो छेद बनाकर ऑपरेशन किया जाता है, बट प्रॉपर गांठ के ऊपर इंसीजन लगाकर ही ऑपरेशन किया जाता है, जिससे कि गांठ को प्रॉपर तरीके से बाहर निकाला जा सके। तो इस तरीके से आप ये समझ सकते हैं कि सोनोग्राफी प्राइमरी इन्वेस्टिगेशन है जिसमें ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी प्रिफर्ड होती है, लेकिन ट्रांस एब्डोमिनल सोनोग्राफी भी की जाती है और सेकेंड नेक्स्ट लेवल पर हमें एमआरआई की रिक्वायरमेंट हो सकती है। इसके साथ ही साथ हमें हीमोग्लोबिन की जांच भी ज़रूरी होती है, क्योंकि जनरली महिलाओं के अंदर हीमोग्लोबिन की कमी होती है, तो सीबीसी टेस्ट करवाना बहुत ज़रूरी होता है, जिससे कि ऑपरेशन से पहले आपका हीमोग्लोबिन या ब्लड खून की मात्रा को इंश्योर किया जा सके और यदि खून कम है तो पहले आपको आयरन की गोलियां या खून बनाने वाली दवाई आपको दी जा सके, जिससे कि अप्रोप्रिएट हीमोग्लोबिन का लेवल मेंटेन किया जा सके या ब्लड चढ़ाने की ज़रूरत है तो प्रॉपर ब्लड अरेंज किया जा सके, जिससे कि ऑपरेशन को फैसिलिटेट किया जा सके। और यदि आपके घर में कोई इमरजेंसी और अभी आप ऑपरेशन नहीं करवा सकते तो ऐसे स्थिति में खून बढ़ाने के इंजेक्शन्स भी लगाए जाते हैं, जिसके रिजल्ट एक से दो महीने के अंदर आते हैं। तो बिना जांच के हमें नहीं पता चल पाता कि एग्जैक्ट लेवल कितना है। साथ ही साथ बेहोशी से फिटनेस की जो जांचें होती हैं वो भी करवाई जाती है, जिसमें liver function test, kidney function test, thyroid function test, ECG, x-ray, echo, ये सारी जो बेसिक जांचें होती हैं वो करवाई जाती हैं। तो इस तरीके से ये बेसिक जांचें जब आप सारी करवा लेते हैं तो प्रॉपर डॉक्टर आपको एग्जैक्ट ओपिनियन दे पाते हैं कि आपको अब आगे नेक्स्ट लेवल पे क्या करना है, यानी कि ट्रीटमेंट के लिए या तो मेडिसिन दी जाएंगी या सर्जरी की जाएंगी। अब हम जानेंगे कि आखिर आपको मेडिसिन देनी है या सर्जरी करनी है। जनरली फाइब्रॉइड का मेडिसिन से इलाज नहीं होता है, टेम्परेरी इलाज होता है। फाइब्रॉइड का साइज़ गोली खाने से एक या दो सेंटीमीटर कम हो सकता है, बट डेफिनेटली ख़त्म नहीं होता। फाइब्रॉइड एक प्रकार का ऐसा ट्यूमर है जिससे जनरली ये ऑपरेशन की रिक्वायरमेंट होती है, ये जनरली ख़त्म नहीं होता है। तो ऐसे स्थिति में हमें ऑपरेशन ही प्लान करना पड़ता है। और यदि आपको बच्चा प्लान करना है यानी कि आपको प्रेगनेंसी प्लान करनी है तो ऐसी स्थिति में दवाइयों का रोल ख़त्म हो जाता है और सिर्फ सर्जरी ही एक इलाज बचता है। और जब सर्जरी के बारे में बात करते हैं तो सर्जरी दो प्रकार से हो सकती है, जिसे कि ओपन सर्जरी हो सकती है या लेप्रोस्कोपिक सर्जरी होती है। ओपन सर्जरी और लेप्रोस्कोपिक सर्जरी के हम के बारे में हम बहुत बार बात कर चुके हैं और ये आपको बता चुके हैं कि दूरबीन से होने वाले ऑपरेशंस के क्या-क्या फ़ायदे हैं। और मायोमेक्टोमी यानी कि जो बच्चेदानी से गांठ निकालने का ऑपरेशन है वो आराम से दूरबीन से किया जाता है। उसके साथ ही साथ बच्चा नहीं लगने के कारणों की जांच भी कर ली जाती है और जनरली बच्चेदानी को डैमेज किए बिना ही गांठ को निकाल लिया जाता है और बच्चेदानी को वापस से रिपेयर कर दिया जाता है, जिससे कि आगे प्रेगनेंसी होने में या कंसीव करने में किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं आती है और नॉर्मल डिलीवरी या सिजेरियन सेक्शन से डिलीवरी संभव हो पाती है। गांठ को बच्चेदानी से निकालने के बाद पेट से बाहर निकालने के भी ऑप्शंस के बारे में बात करना ज़रूरी होता है, क्योंकि या तो गांठ को काट के निकाला जाता है या गांठ को साबुत निकालने के लिए पेट पर थोड़ा सा चीरा बढ़ाकर फिर निकाला जाता है। जनरली गांठ को पॉली बैग के अंदर यानी बैग के अंदर डालकर फिर उसे कटिंग करके निकाला जाता है, जिससे कि अंदर किसी प्रकार का स्पिलेज ना हो और गांठ का कोई भी हिस्सा या कोई टुकड़ा पेट के अंदर रहे ना या छूटे ना। इसे इंश्योर किया जाता है कि सारे के सारे गांठें और सारे के सारे टुकड़े पेट के बाहर निकल जाएं और अंदर किसी प्रकार का स्पिलेज ना हो। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि गांठ निकालने की ये टेक्निक बहुत ही सेफ है, बहुत सुरक्षित है और बहुत ही सफल है। इसे आराम से आप इलाज करवा सकते हैं और दूरबीन से ऑपरेशन होने के कारण ऑपरेशन के दौरान किसी प्रकार का पेन नहीं होता है, बाद में किसी प्रकार का परहेज़ नहीं बताया जाता और पाँच से सात दिन के अंदर आप अपने काम पर वापस जा सकते हैं और आगे प्रेगनेंसी होने में भी किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आती है। यदि आपको प्रेगनेंसी नहीं हो रही थी या आपके बच्चे बार बार ख़राब हो रहे थे तो डेफिनेटली ऑपरेशन करने के बाद ये सारी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन हो जाता है और आप एक नॉर्मल प्रेगनेंसी कंसीव कर सकते हैं और एक नॉर्मल डिलीवरी करवा सकते हैं।
इसके साथ ही साथ सर्जरी के बाद कुछ और एक आध ऑप्शंस बचते हैं, यानी कि आजकल नई टेक्निक्स आई हैं जैसे कि M R I guided radio frequency ablation, यानी कि इसमें बच्चेदानी के अंदर इस गांठ को जला दिया जाता है या सुखा दिया जाता है, या सोनोग्राफी गाइडेड एब्लेशन टेक्निक्स के या लेज़र के द्वारा। लेकिन ये अभी डेवलपिंग फेज़ में है, इनका अभी इस पूरी तरीके से इनका सुरक्षा का ट्रायल नहीं हुआ है और इनको अभी पूरी तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं किया जा सकता। इस तरीके से आप अपना फाइब्रॉइड का इलाज करवा कर आगे नॉर्मल प्रेगनेंसी को कंसीव कर सकती हैं और एक नॉर्मल लाइफ आगे जी सकती हैं। फिर आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।